हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे aalu anda curry masala की रेसिपी। ये बेहद आसान है बनाने में और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेगा। तो यहाँ पर हमने छः अंडे लिए हैं। अंडे को हमने उबाल लिया है, यानी हार्ड बॉईल किया है इनको। और इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन आलू लिए आलू को भी हमने बॉईल कर लिया है। और इसके हमने इस तरह से पीसेस बना लिए हैं आलू के। तो ये बनने में बहुत आसानी हो जाएगी। और इसी के साथ हमने यहाँ मसाले लिए हैं। तो मसालों में हमने यहाँ पर दो चम्मच हमने यहाँ छोटे वाले चम्मच पिसा हुआ धनिया लिया है और एक चम्मच हमने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर लिया है और नमक हमने यहाँ टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे और एक चम्मच हमने हल्दी ली है और हाफ़ टी स्पून कश्मीरी मिर्च और एक चम्मच हमने यहाँ पर गरम मसाला लिया है। इसी के साथ हमने यहाँ पर दो प्याज को चॉप कर लिया है, यानी बारीक चॉप किया है बिल्कुल। और इसी के साथ हमने यहाँ पर एक टमाटर लिया है, जिसको भी हमने चॉप कर लिया है। आप चाहे तो टमाटर की प्योरी भी बना सकते हैं। और थोड़ा हमने यहाँ पर हरा धनिया लिया है। हरा धनिया को हमने बारीक काट लिया है। गार्निश करने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो चलिए इसको बनाते हैं, किस तरह से बनाते हैं। तो यहाँ पर हमने दो बड़े साइज़ चम्मच, दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पर ऑयल लिया है। ऑयल को गर्म कर लिया है। तो सबसे पहले हम अंडे फ्राई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने अंडे ऐड कर दिए हैं, क्योंकि हमें इसको फ्राई करना है अच्छी तरह से, जिसके ऊपर इनका क्रंच आ जाए। तो देखिए इस तरह से इनको पलटते रहना है, जिससे चार साइड जो इसकी अच्छी तरह से गोल्डन क्रंच आ जाए अंडे के ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अंडे के ऊपर क्रंच आना स्टार्ट हो गया, यानी गोल्डन कलर आ गया है। बहुत अच्छा कलर आया है इनके ऊपर। तो हमें यही कलर चाहिए था तो अब हम अंडे बाहर निकाल लेते हैं। यहाँ पर हमने अंडे बाहर निकाल लिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा कलर आया है अंडे के ऊपर, यही कलर चाहिए था। तो अब हम इसकी ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बड़ा चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल हमने वही लिया है जिसमें हमने अंडे फ्राई किए हैं। तो इसमें हम खड़े मसाले ऐड करते हैं। एक चम्मच सफ़ेद ज़ीरा और चार हरी चार लौंग और चार स्याह मिर्च ली हमने यहाँ पर। तो ये देखिए अच्छी तरह से भुन जाए तो हमने जो प्याज चॉप की है वो ऐड कर देते हैं। तो प्याज भी हमने यहाँ पर चॉप कर दी है। प्याज के ऊपर अच्छा सा कलर आ जाए तो फिर इसमें हम और मसाले ऐड करते हैं क्योंकि प्याज को हमें फ्राई करना है। देखिए फ्रेंड्स, प्याज के ऊपर अच्छी तरह से कलर आना स्टार्ट हो गया है, यानी गोल्डन सा कलर आ गया है जो कलर हमें चाहिए था। तो जो हमने यहाँ पर टमाटर चॉप किया था, हम इसमें टमाटर ऐड कर देते हैं। तो देखिए टमाटर ऐड कर दिए हैं और टमाटर को हम पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे इसी के प्याज के साथ ही, जिससे टमाटर हमारा अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए, यानी गल जाए।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने टमाटर अच्छी तरह से हमारे फ्राई हो गए हैं, यानी प्याज के साथ ही भुन गए हैं। तो इसमें हम मसाले ऐड कर देते हैं। जो हमने मसाले लिए थे वो मसाले हम ऐड कर देते हैं टमाटर प्याज के साथ ही। यहाँ पर हमने मसाले ऐड कर दिए हैं। इसी के साथ हम एक वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ से हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। तो अच्छी तरह से मसाले मिला देते हैं और इसी के साथ हम आधा कप इसमें पानी ऐड करेंगे, जिससे मसाला हमारा अच्छी तरह से भुन जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने आधा कप पानी ऐड कर दिया है और मसाले को हमें बहुत अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए हमारा मसाला भुनते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं मसाला को भुनते हुए। तो इसी के साथ अब इसमें हम जो आलू हमने काट कर रखे थे, यानी बॉईल किए थे, वो ऐड कर देते हैं। देखिए हमने आलू ऐड कर दी है और मसाले के साथ इसको अच्छी तरह से मिला देंगे और एक कप पानी डालकर इसको हम दस मिनट तक हाई फ्लेम पर बनाएँगे मसाले के साथ ही, जिससे आलू में अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दस मिनट हो गए हैं, बहुत अच्छी तरह से मसाले के साथ आलू बन गए हैं और बहुत अच्छा कलर भी आ गया है आलू के साथ। तो इसमें हम अंडे ऐड कर देते हैं। अंडे ऐड कर दिए हैं और अच्छी तरह से इसको चला देंगे, जिससे अंडे आलू मसाले में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार अंडे बनेंगे, एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। और ये बेहद आसान होते हैं बनाने में और बहुत आसानी से बन जाते हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा, बहुत ज़्यादा लजीज बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं, हमारा अंडा आलू बनकर तैयार हो गए हैं। गार्निश करने के लिए ऊपर से हम इसके हरा धनिया ऐड कर देते हैं। तो हमें हमें यहाँ पर थोड़ा अंडे की ग्रेवी जो है पतली रखनी है, तो हम इसमें एक कप पानी डाल कर इसकी ग्रेवी को थोड़ा पतला कर लेते हैं। अगर आपको पतली नहीं चाहिए तो आप ऐसे ही भी इसको खा सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से हमें इसमें पानी ऐड कर देना है। तो यहाँ पर हमारी ग्रेवी अंडा आलू की बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गई है। आप इसको इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ थोड़ी पतली करनी है, तो एक कप पानी मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है, जिससे जो बहुत अच्छे तरह से इसकी ग्रेवी पतली हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने पानी ऐड कर दिया है। बहुत ही ज़्यादा लजीज अंडा आलू बनकर तैयार हुए हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ Shibu kitchen को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा।